जिस तरह विद्युद्विभाग के लापार बढ़ती जा रही है पहले ही बारिश ने विद्युद्विभाग के पौर खुल कर रग दी जिये आपने देखा होगा कहीं पर डीप्या खुली पड़ी है तो कहीं पर पॉल्ड होने का डर बना रहता है जिस तरह अब ठीक से बा हासा होने का इंतजार है पहले अदबारों के माध्यम से चेताओनी आ चुकी थी तो जिला अबदा समीती और क्या विद्युद्विभाग सोया हुआ था इन आज देखें शहर में कई जगे पेड़ गिर गये हैं कई जगे तार टूड गये हैं अगर इस तरह की घटना अग और मैं जहां तक समझता हूँ नीमच शहर आज पूरा परिशानी जूज रहा है सिरिफ छपास की और अपना प्रचार का प्रोपरगंदा करने का नीमच में एक एसा वो चल गया है कि जो चाहे वो अपना प्रचार कर रहा प्रोपरगंदा कर रहा है जमीनी हकीकत यह है कि जमीन पर कारें कुछ नहीं हो रहे हैं, लोग दरदर की टोकरे का रहे हैं, लाइट जाने से कई लोग परेशान हुए, कई लोगों के काम नहीं हो पाए, और प्रशाशन को चाहिए कि आगे भी पानी जबरदस आने की संभावना है, एसे को देखते हुए, जो वायर की जो मै पेड़ गिर रहे हैं, तो उन्हें अभी से ही इस चीज की त्यारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा समस्या घड़ी हो सकती है, अगर जो इसे कहिए विभाग इस विशे पर सोस्ता नहीं है, और आप्धा प्रवांदन को अभी से ही उस चीज की त्यारी कर लेनी यह डीपियां नहीं चेंज की गई थी, और कहिने के अब यह आया था कि अब जो है लोगों को इस से रहात मिलेगी, अब जो बिजली नहीं जाएगी, और जनता हो कहिने की रहात मिलेगी, लेकिन अब देखने में आया कि पेली ही बरसात में, जो कर 6 गंटे विद्यू कि बड़ी लापरवाई एक सामने आई है, निश्यूत रूप से इन सब के ओपर एक कारवाई की जानी चाहिए। नीमस आसिफली की रिपोग